आज की इस वीडियो में हम लोग अतिशयोक्ति अलंकार के बारे में विस्तार से जानेंगे। बहुत ही सरल है, अक्सर परीक्षाओं में आपकी पूछ लिया जाता है परिभाषा और उदाहरण। और जब आप कोई कॉम्पिटिटिव नौकरी की परीक्षा देने जाते हैं तो वहाँ पे उदाहरण दे देता है, वहाँ पे उदाहरण दे देता है और पहचानने के लिए कहता है कि कौन सा अलंकार है। ठीक है, तो दो तरह के सवाल बनते हैं। यदि आप कक्षा बारह के विद्यार्थी हैं तो आपको परिभाषा और उदाहरण याद करना पड़ेगा, जानना समझना पड़ेगा। और यदि आप कोई प्रतियोगी परीक्षा देने जा रहे हैं तो आप में ऐसी क्षमता होनी चाहिए कि कोई भी काव्य दिया रहे तो आप पहचान सके कि उसमें कौन सा अलंकार है। फिलहाल चलिए मैं आपको इस अलंकार को उदाहरण के माध्यम से समझाने का प्रयास करता हूँ। बहुत ही सरल है, यदि आप थोड़ा सा भी मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे तो बात सौ प्रतिशत समझ में आ जाएगी। तो चलिए सबसे पहले मैं परिभाषा पढ़ता हूँ, फिर आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। जहाँ पर किसी रूप, गुण, कार्य आदि को बहुत बढ़ा चढ़ाकर वर्णित किया जाए वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। फिर से एक बार परिभाषा में पढ़ देता हूँ। जहाँ किसी रूप, गुण या कार्य को बहुत बढ़ा चढ़ाकर वर्णित किया जाए वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। अब मैं उदाहरण पहला लूँ, उसके पहले एक वाक्य बोल रहा हूँ, आप समझिए कि अतिशयोक्ति कैसे है। जैसे आपको, आप कहें किसी को कि अरे यार वो लड़का तो हाथी जितना मोटा है, तो बताइए क्या कोई आदमी हाथी जितना मोटा हो सकता है? नहीं हो सकता है। लेकिन कोई लड़का मोटा है, लेकिन आपने इतना बढ़ा चढ़ा के कह दिया कि अरे वो लड़का तो हाथी जैसे मोटा है, तो यहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार है। ठीक है, फिलहाल ये तो एक साधारण सा वाक्य था। हम लोग काव्य के माध्यम से, काव्य का जो उदाहरण है उसके माध्यम से समझते हैं। देखिए यहाँ पहला जो काव्य है वो भूषण जी के, भूषण जी की रचना है। और इसको समझने से पहले मैं थोड़ा सा इसका अर्थ बता दूं, तभी आपको अतिशयोक्ति अलंकार है ये आसानी से समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे वर्णन उस समय का है जब शिवाजी की सेना लड़ने के लिए चल देती है। ठीक है, तो यहाँ कवि भूषण जी वर्णन करते हुए कहते हैं, देखिए कमठ का मतलब होता है कछुआ, जो खोपड़ी वाला कछुआ होता है ना। आप जानते हैं हमारे पुराणों में एक कथा है कि जब समुद्र मंथन हो रहा था तो कछुए ने मदराचल पर्वत को अपने पीठ पर धारण किया था, यानी जो मदराचल पर्वत है अपने पीठ पर रखा हुआ था कछुआ, उसकी खोपड़ी इतनी मजबूत थी। ठीक है, और यहाँ पर देखिए शेष नाग का फन है, ठीक है, दो चीज़ें हैं, इन दो चीज़ों को ध्यान रखिए और मैं अर्थ आपको बता रहा हूँ। तो भूषण जी कहते हैं कि शिवाजी की सेना जब चलती है तो ऐसा लगता है कि जैसे वो कछुआ जो मदराचल पर्वत को अपने पीठ पर धारण किया था उसमें दरार आ जाती है और चटक कर टूट जाता है। तो सोचिए शिवाजी की सेना कितनी वजन रही होगी, क्या मदराचल पर्वत से ज़्यादा वजन रही होगी? नहीं। लेकिन यहाँ बढ़ा चढ़ा कहा जा रहा है कि जो कछुआ मदराचल पर्वत को अपनी पीठ पर रख लिया था वो शिवाजी की सेना जब चली तो चर्रा के टूट गया। आगे कह रहे हैं देखिए हमारी पृथ्वी ऐसी मान्यता है, हमारे पुराणों में हमारे धार्मिक ग्रंथों में ऐसी मान्यता है कि हमारी पृथ्वी शेष नाग के फन पर टिकी है, ठीक है। तो यहाँ कवि कह रहा है कि जब शिवाजी की सेना चलती है तो शेष नाग जिस पर कि इतनी वजन पृथ्वी टिकी हुई है उसका फन जो है उसका फन ऐसे फट जाता है जैसे केला का पत्ता। आप कभी केले के के पत्ते को फाड़ने का प्रयास कीजिए, जैसे ही छुएंगे वो अपने से पर्र से फट जाता है, बहुत आसानी से फट जाता है। तो अब यहाँ पर देखिए जो शेषनाग इतनी वजन पृथ्वी को अपने ऊपर धारण किए हैं और उसी पृथ्वी पर सारी सारे लोग हैं, कवि यहाँ पर कह रहा है कि शिवाजी की सेना से वो शेषनाग का फन ऐसे फट गया जैसे केला का पत्ता आराम से फट जाए। तो कितनी बढ़ा चढ़ा करके बात कही गई है, है कि नहीं? तो मैं वही कह रहा हूँ कि जब कहीं पर किसी बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के कह दिया जाए, किसी के रूप को, किसी के रूप को आप कह दीजिए वो तो चांद से भी सुंदर है या तो किसी और से सुंदर है, या कह दीजिए उसमें तो गुण ऐसा है जितना भगवान राम में थे, आप कह दीजिए वो तो इतना कार्य कर सकता है जितना एक हाथी भी नहीं कर सकता है। तो बढ़ा चढ़ा के बात हुई। तो जब हम कोई बात बहुत बढ़ा चढ़ा करके वर्णन करते हैं वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। चलिए दूसरा उदाहरण भी देख लीजिए। देखिए ये दूसरा जो उदाहरण है ये महाकवि मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है और इसमें इसका थोड़ा सा अर्थ आप समझ लीजिए तो आप आराम से समझ लेंगे। देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही। यहाँ पर कवि कह रहा है कि ये जो साकेत यानी अयोध्या नगर है, इसमें ऐसे घर बने हैं, ऐसे भवन बने हैं, इतने ऊंचे भवन बने हैं कि ऐसा लग रहा है कि वो स्वर्ग से मिलने जा रहे हैं, वो आसमान को छू रहे हैं। तो भाई बताओ क्या कोई घर इतना बड़ा हो जाएगा क्या कि वो आसमान को छू लेगा? नहीं। लेकिन यहाँ कवि जो है अतिशयोक्ति कर रहा है, बहुत बढ़ा चढ़ा के कह रहा है कि अयोध्या में इतने ऊंचे ऊंचे घर बना है कि ऐसा लगता है जैसे आकाश को छू लेंगे, यद्यपि वो आकाश को कभी नहीं छू पाएंगे। तो मेरे कहने का मतलब यही है, जहाँ किसी रूप गुण कार्य आदि को बहुत बढ़ा चढ़ा कर वर्णन किया जाए वहाँ पर अतिशयोक्ति अलंकार होता है। ठीक है, मेरे ख्याल से बात एकदम समझ में आ गई होगी। स्पष्टीकरण भी मैंने लिख दिया है, आप देख लीजिए।
देखिए, उपर्युक्त प्रथम उदाहरण में सेना के चलने से कछुआ कछुआ जो कच्छप अवतार हैं, भगवान विष्णु का ही अवतार है, जिसने मंदराचल पर्वत को अपनी पीठ पर रखा हुआ है, वो उनकी सेना से तड़क से फट गया। और शेषनाग जो पूरी पृथ्वी को अपने फन, पूरी पृथ्वी को अपने फन पर टिकाए हैं, वो केले के पत्ते के समान फट गया। ऐसा वर्णन किया गया है और ये बहुत बढ़ा चढ़ा कर किया गया है, इसलिए पहले उदाहरण में अतिशयोक्ति अलंकार है। दूसरे दूसरे उदाहरण में साकेत यानी जो अब अयोध्या है के घरों का बहुत बढ़ा चढ़ा कर वर्णन किया गया है, इसलिए उपर्युक्त दोनों उदाहरणों में अतिशयोक्ति अलंकार है। मेरे ख्याल से बात आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, मेरे साथ यूं ही बने रहिए। कल हम किसी और अलंकार पर चले चलेंगे और आपको बताने का प्रयास करेंगे।